यह स्थान साथ चुनों प्रमीश्विट के पासे भक्ति करने का स्थान है अब सच मानियेगा भक्ति करने वारा व्यक्ति किसी भी क्षेतर में संसार की दौड में पीछे नहीं रह सकता परमात्माँ से कभी पीछे नहीं रहने देखो तो जो करने की चीज़ है भक्ति आप कहते हूँ हम समस्याँ से विपदाओं से संक्टों सीखे ले पड़े हैं रोग हमें दुख्यी करते हैं ऐसे में भक्ति कैसे हो आपकी शिकायत सुनने में तो ठीक लगती है लेकिन ठीक है नहीं इदास आपके सेवा में हाथ चोड़ के अरदास करता है भक्ति करो शेष सब कुछ अपने आप ठीक होगा आप कहते हो नहीं पहले सब कुछ ठीक हो फिर भक्ति करेंगे ऐसा होता है इसी दिए संक्ट प्रिपदाएं दूर नहीं होती आप फिर इत्ती दिशा में चल रहे हो भक्ति गुरुमाता सब कुछ अपने आप ठीक होगा यदि ठीक नहीं होगा तो फिर भक्ति करेगा काम नहीं विश्वास से भक्ति गुरुमाता ऐसे स्थान मैं यह नहीं कह रहा कि और स्थान ऐसे नहीं हैं सबी स्थान जहां परमेश्वर विर राजमान हैं वह स्थान ऐसे ही होंगे जिस सर्शिरम सर्शिरम शिरम सर्शिरम को किसी प्रकार से देवियो सर्चनों काम नहीं मानियेंगा छोटा निशमानी है गा बहुत उच्छ स्थान है ये इसकी पुवित्ता बना के रखना हमारा करतव धर्म है मानो परमीश्वर से जुड़े रहना परमीश्वर की अरादना करने नाम जपना ध्यान में बैठना भजन की रत्रन एक्टिकरना ये सब कुछ भक्ती के अंत्रगत है जिन से प्रभु प्रीति के अभियक्ति हो वे सब साधन भक्ति के अंत्रगत आदे है जहां परमात्मा के प्रीति यहूठी वे स्थान अतिशे तुलित्तर होगा होना चास यदि हम वहाँ पर नकारात्मिक वाइपरीशन्स उत्तपन करते हैं तो हम दोश हैं, हम अप्राधी हैं मानो हमें उस्थान की पुजित्तरता का कोई ध्यान नहीं है भक्ति की तरंगें, प्रेम की तरंगें यहां पर बैठ के उठने जाएं आपकी साथवाली महिला भक्ति की तरंगें दे रही हैं तो आपको लाप होगा आप भक्ति की तरंगें दे रहे हैं तो साथवाली महिला को लाप होगा सारा वाता वर्न ही भक्ति की दरंगे, प्रेव की दरंगे, ज्ञान की दरंगे उठा रहा है तो सारे संगत को लाभोग व्यस्थान बहुत उच बन जाता है जिन स्थानों परसादक चुनूं ऐसा नहीं है उन स्थानों से दिपता उठ चाती है मैं स्थान दिन के नहीं रहते पीट पत्थर के बने हुए है बहुत सुन्दर स्थान तो दिखाई देते हैं लेकन अंदर कुछ नहीं है वहां जाके आपको शांती ये मिले है ऐसा नहीं रगता वहां जाके बेटा आपके अंदर प्रेम पैदा हो ऐसा नहीं लगता वहां जाके आपका मन स्थिर्फ हो जाए ऐसा नहीं लगता चंचल मन लेकी व्यक्ति जाता है और अधिक चंचल बनके वहां से निपलता है यह मत भीड की समस्या देवियो सजनु सिर्फ हमारी ही नहीं नीची जाती के लोगों को बहुत से धर्मस्थाल ऐसे हैं जहां जाने के इजाज़त में ऐसे स्थानों पर दिप्टाफू की परमात्मा ही जाने है मैं कुछ नहीं कहता हूँ एक सच्ची घट्रमा देवी निदेश की वहां भी ऐसी बाते होती थी अब भी होती हैं एक चर्च है वहां के पादरी गोरे हैं यह कालों को भीतर घुसने नहीं देते हैं बहुत कटर हैं जैसे अर्च की हमारे हां भी ऐसे धर्मस्थाल हैं जहां नीच जाती के लोग प्रवेश्य हैं कर सकते हैं आप धर्मस्थानों को छोड़िये घरों में प्रवेश्य नहीं करने देते अभी भी ऐसे स्थान हैं जहां आपका खाना बनता है वहां नीच जाती का व्यक्ति प्रवेश्य नहीं कर सकता इस सब बातें मैंने अपनी आँखों से देखी हैं अभी भी परचलित हैं फरक तो बहुत है, लेकर अभी भी ऐसा है, ये पादरी बहुत कट्र है, किसी काली को चर्च में घुस्रे नहीं देता, आज किसी नहीं मत करके तो कोई कालागा हंगिया है, उसे कहा, मित्र दिरा मन्या पिसाफ नहीं है, अधियों तुम्हें चर्च में आने से कोई लाग नहीं होगा, जब पहले मन पवित्तर करके फिर आना हूँ, फिर किस के आना है, मन पवित्तर करने के लिए तो यक्ति अद्दा है, रोक दूर करने के लिए तो हस्पतल जाता है, यनि रोकी है उसे हस्पतल जाने की क्या करकिया है यह पुछा रहों दिटका की चला गया है बापस उसके आगे कोई चल नहीं सकती बाहर जाके साधना की है कि मुद्दे के सबस्क्राइब साधना की पेट की रोज के लिए सुपह से लिए के रात तक कमाई करते हो फून पर सीना बहाते हो कितने घ्ञेंटों के लिए मन की सफाई के लिए आत्मा की सफाई के लिए कितना समय पर योग करते हो तनिक सोच विचार करो बात तो उसकी है इस कमाई से क्या होगा कल को दुनी दुनी थे आज लाला दुनी चंद हो गए बस इससे अधिक तो कोई कमाई नहीं है इसे अग जीवन में कोई फर्क नहीं पड़ा मन बिलकुल वैसे का वैसा है खोटा है आत्मा वैसी की वैसी यह मलिक है मानो अगले जन्मों की तैयारी है जाके साधना की है प्रवीश्च के ठुपा हुई साधना जरूरी रहे के लिए चर्च भी ही की जाए पंदर में ही की जाए गुर्दवारे में बैठके भी की जाए जहां में साधना की जाएगी वहाँ है अपना रंग दिखा के रहेगी कहीं भी करके देख लिएगा साधना की महमा है मन पवित्र हुआ मन पवित्र हुआ तो निरोग मन हो गया तो शांत मन हो गया अशांती की सारी बातें बीच में से निकल गए चंचलता की सारी बातें निकल गए मन अचंचल हो गया है बिर्कुल स्थिर हो गया है चेहरा हर वक्त मुश्कुराता रहता है कि संजोग की बात है आज वही पादरी सफेद इस व्यक्ति को देख बहुत चकित बड़ा शांत मुद्रा में कहीं घड़ा है कोई प्रवाद नहीं उसे कोई आ रहे हैं कोई प्रवाद के कोई प्रवाद नहीं उसे पादरी कोई पुरा ना पड़ा भाई आप एक दफ़ा चर्च में आए थी अनिक वर्ष बीत वे उसके बात कर भी आप आए नहीं व्यक्ति कहता है पादरी महुदे प्रमात्मा स्वापन में आए थी मुझे आकर कह ले तुझे उस चर्च में जानी की जूरूरत नहीं पिछले दस वरष से मैं कुशिश कर रहा हूँ उस चर्च में जाने की उस पादरी ने मुझे ही चर्च में नहीं जानी दिया तो तुम्हें कहां जाने देगा जहां मत भेद होते हैं देवियो सब्चना जादी भेद होते हैं किसी भी प्रकार कभी मत भेद है जहां पर वहां दिद्धता नहीं रहती वहां से दिद्धता उठ जाया करती है प्रमेश्वर के कावनी रहे देवियो सब्चना हमारी मती ठीक रहे है मत भी दू न उत्पन हूँ जो अनंद दूसरों का कहना मानने में है वै कहना मनवाने में नहीं है सच मानो इस बात को पर किसी ने किसी को तो कहना मनवाने वाला बनना ही पड़ता है जो अनंद कहना मानने में है रहे कि जो अनंद छोती बनं के रहने में है वे बड़ा बनने में नहीं जो अनंद शिश बनं के रहने में है गुरू बनने में नहीं मंगल शिव्ल का मनाई है